Good morning and welcome to PW only IAS. स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे आज के इस सेशन में। आज 9 अक्टूबर 2023 है, तो चलिए अपने current affairs के इस सेशन में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले कोटेशन आपके लिए, only the dead have seen the end of the war. George Santayana का ये एक स्टेटमेंट है और आपको पता है कि ये कोटेशन आज यहाँ क्यों है। जो मर गया केवल उसने ही एक वॉर का एंड देखा है, क्योंकि एक वॉर के खत्म होने के बाद दूसरा और दूसरे के बाद तीसरा होता है। वॉर्स कभी खत्म नहीं होते। अरब इजराइल वॉर के ऊपर जो आज हम आर्टिकल डिस्कस करेंगे, आप उसमें देखेंगे कि कैसे चार back to back Arab Israel war लड़े गए, लेकिन ये वॉर्स आज भी खत्म नहीं हुए हैं और कॉन्टिन्यूड हैं। तो इस बात का मतलब आप बहुत अच्छी तरीके से अपने पहले आर्टिकल में ही समझ जाएंगे। ये कई सारे आर्टिकल्स हैं जो आज हमें डिस्कस करने हैं, लेकिन उसके पहले देखेंगे कि the Hindu और the Indian express ने हेडलाइंस में क्या छापा है। हेडलाइंस हम सभी लोगों को पता है कि क्या होने वाली हैं। इसराइल ने अपनी एयर स्ट्राइक्स को बढ़ा दिया है क्योंकि गाजा के द्वारा जो अटैक किया गया, गाजा स्ट्रिप के द्वारा, हमास के द्वारा, उसमें जो मरने वालों की संख्या है वो लगातार बढ़ती जा रही है। रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग 600 से ज़्यादा जो इजरायली हैं वो इन अटैक्स में मारे जा चुके हैं और 400 के अराउंड मौतें गाजा स्ट्रिप में भी हुई हैं। कुल मिलाकर ये डेथ टोल्स अराउंड 1000 हैं। यही लगभग न्यूज़ इंडियन एक्सप्रेस ने भी पब्लिश की है। कई सारी हॉरिफिक न्यूज़ भी पैरेलली आ रही हैं, जैसे कि एक फैमिली में जो 5 लोग थे उसमें से बड़ी बेटी को बगल के कमरे में ले जाकर जान से मार दिया गया। वहीं दूसरी ओर एक जर्मन टूरिस्ट को बिना कपड़ों के परेड करवाया गया और उसके बाद जान से मार दिया गया। इस घटना को सुनने के बाद आपको मणिपुर में हुई घटना याद आ गई होगी और यहाँ पर बिल्कुल उससे एसोसिएटेड एक आर्टिकल भी है जहाँ पर मणिपुर के सीएम ये कहते हैं कि वो डायलॉग के जरिए इस बात को लेकर अश्योरेंस देने की कोशिश करेंगे कि मणिपुर में लोग सिक्योर फील करें। लेकिन यहाँ पर एक आर्टिकल बिल्कुल वही आपको मिलता है कि इसराइल ने मिलिट्री एक्शंस को बहुत टफ कर दिया है क्योंकि डेथ टोल्स 1000 के पार जा रहे हैं और ये कॉन्फ्लिक्ट दिन ब दिन गहराता जा रहा है। इस आर्टिकल को हम बहुत ही डिटेल में इसकी हिस्ट्री के साथ कवर करेंगे। तो वही बात यहाँ पे बताई गई है कि सैटरडे मॉर्निंग में पैलेस्टीनियन मिलिटेंट ग्रुप यानी कि हमास ने इसराइल के ऊपर अटैक किया और इसराइल ने इसे नाइन अपॉन इलेवन के अटैक के पैरेलल बताया है। जिस तरीके से अमेरिका में नाइन अपॉन इलेवन का अटैक हुआ था, बिल्कुल उसी तरीके से इसराइल के ऊपर अटैक हुआ है, जिसमें अभी तक अराउंड 1000 लोगों की जान जा चुकी है दोनों ही तरफ से मिलाकर। इसके पहले कि मैं कुछ और बातें यहाँ पे बताऊं, मैं आपको पहले मैप में लोकेशन दिखा देता हूँ। देखिए, ये है इसराइल। सबसे पहले तो आप इसका लार्जर मैप देखिए और इंडिया के टूवर्ड्स इसकी लोकेशन देखिए। यहाँ पर है भारत, भारत के बाद यहाँ पर है पाकिस्तान, ये है अफगानिस्तान, ये है ईरान, यहाँ पे है इराक, यहाँ पे है सीरिया और बिल्कुल इसका पड़ोसी देश है इसराइल। तो इंडिया के रिस्पेक्ट में इसकी लोकेशन आप ट्रेस कर पा रहे हो। अब थोड़ा सा ध्यान देकर देखिए इसके पड़ोसी देशों को, तो बाकी की बातें आपको क्लियर हो जाएंगी। यहाँ पर अगर आप इसराइल के पड़ोसियों में देखेंगे तो बिल्कुल नॉर्थ में यहाँ पर आपको लेबनान दिखता है, नॉर्थ ईस्ट में आपको सीरिया मिलेगा, ईस्ट में आपको जॉर्डन मिलेगा और साउथ में ये इजिप्ट का सिनाई पेनिनसुला दिखेगा। तो इसराइल के चार तरफ से, मतलब यहाँ पर एक साइड से चार कंट्रीज उसको बॉर्डर करती हैं, इजिप्ट, जॉर्डन, सीरिया और लेबनान। बाकी कुछ और कंट्रीज भी हैं जो उनसे दुश्मनी निभाते रहते हैं, जैसे कि इराक, Kuwait, Iran, Saudi Arabia, Yemen, ये सभी दुश्मनी निकालते रहते हैं। तो चारों ओर से अगर आप देखते हैं तो जो इसराइल है वो दुश्मनों से घिरा हुआ है। इसराइल का आप लार्जर मैप देखिए तो आपको बाकी की पिक्चर क्लियर होगी। ये है इसराइल, बिल्कुल नॉर्थ में यहाँ पर आपको लेबनान दिख रहा है, ये बॉर्डर सीरिया का है, ये पूरा बॉर्डर जॉर्डन का है और ये इजिप्ट का है। तो चारों ओर से आपने बॉर्डर्स देख लिए। अब यहाँ पे दो लोकेशंस आप और अच्छे से स्पॉट करिए। ये पूरा हिस्सा जो आपको दिख रहा है ये है वेस्ट बैंक, यही एक्चुअली में फिलिस्तीन की या पैलेस्टीनियन टेरिटरी राइट now बची हुई है। इसके अलावा पैलेस्टीनियन टेरिटरी में अगर आप काउंट करेंगे तो आप इस गाजा स्ट्रिप को काउंट कर सकते हैं। और यहीं पर ये जो हमास नाम का मिलिटेंट ग्रुप है ये रूल कर रहा है। ये यहाँ कैसे और क्यों रूल कर रहा है वो आगे जब हम हिस्ट्री ट्रेस करेंगे तो देखेंगे। और यहीं से इन्होंने खूब सारे मिसाइल लॉन्चेस किए हुए हैं इसराइल के ऊपर। यहाँ पर कुछ बातें मैं आपको और दिखाना चाहता हूँ। एक लोकेशन आप यहाँ पे और बढ़िया तरीके से देखिए। ये जो लोकेशन आप देख रहे हो ये जेरूसलम की है और ये लोकेशन बहुत ही ज़्यादा होली मानी जाती है तीन रिलीजन में। एक तो जुडाइज्म में, जुडाइज्म जो यहूदियों का रिलीजन है, दूसरा क्रिश्चियनिटी में और तीसरा इस्लाम में। ये तीनों ही धर्म के लोग इस लोकेशन को बहुत प्योर मानते हैं। यहाँ पर बिल्कुल इसके साउथ में आप आओगे तो यहाँ पर आपको एक लोकेशन मिलेगी and that is Bethlehem. Bethlehem वो लोकेशन है जहाँ पे ईसा मसीह यानी कि जीसस क्राइस्ट का जन्म हुआ था। ये बेसिक लोकेशंस अगर आपने देख ली तो आपने ये मान लिया कि ये जो पूरा एरिया है वो इस वजह से बहुत ज़्यादा विवाद में रहता है क्योंकि रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से इसे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। तो ये लोकेशन ट्रेस करने के बाद थोड़ी सी बातें मैं आपको और बताता हूँ। जैसे सिंपल सी बातें तो यहाँ पर यही बताई गई हैं कि जो अटैक है वो पिछले एक दशक में इसराइल के ऊपर किसी भी फिलिस्तीनियन मिलिटेंट ग्रुप के द्वारा किया गया बहुत बड़ा अटैक है। पहली बार दस, एक दशक में ये अटैक किया गया है जहां महज 20 मिनट के भीतर ही हमास ने 5000 रॉकेट दाग दिए। और जो उनका एक एंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम है इसराइल का, दैट इज आयरन डोम, वो भी उनको सिक्योर नहीं कर पाया। इसे फिलिस्तीनियन मिलिटेंट ग्रुप यानी कि हमास ने अपनी ओर से अल अक्सा फ्लड कहा है, बिकॉज अल अक्सा मॉस्क है जो लोकेटेड है यहां पर जेरूसलम में, और यहां पर अक्सर जो इजरायली मिलिट्री फोर्सेस हैं उनके बीच में और फिलिस्तीनियन नेशनल्स के बीच में झड़प होती रहती है। जब भी यहाँ पर आर्मी के लोग जाते हैं इसराइल के तो ऐसा कहा जाता है कि जो फिलिस्तीन के लोग हैं जो वहाँ पे इस मॉस्क में रहते हैं वो उनके ऊपर पत्थर फेंकते हैं, तो कई बार वो घुसकर अटैक करते हैं, उन्हें मारते पीटते हैं। तो इस चीज़ के बदले के तौर पर जो हमास है इसने इसे ऑपरेशन अल अक्सा फ्लड कहा है। वहीं इसके रिस्पॉन्स में जो काउंटर अटैक किया गया है इसराइल के द्वारा, इसराइल ने इसे नाम दिया है ऑपरेशन स्वोर्ड्स ऑफ आयरन। और यहाँ पर इसराइल के जो प्राइम मिनिस्टर हैं नेतन्याहू, उन्होंने कहा है कि हमास को इसका बहुत बड़ा कीमत चुकाना पड़ेगा। जो लेबनान है वहां पर जो एक मिलिटेंट ग्रुप लीड कर रहा है हिजबुल्लाह, उसने भी अभी हाल ही में इसराइल के तीन मिलिट्री पोस्ट को टारगेट किया है, यानी कि नॉर्थ से इस कंट्री ने भी यहां पर अपना एंगेजमेंट दिखा दिया है। वहीं जो ईरान है उसने सॉलिडेरिटी दिखाई है, वो लोग बहुत प्लीज्ड हैं, खुश हैं और इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं कि इतना बहुत लार्ज स्केल पर जो अटैक है वो हमास ने किया हुआ इजराइल के ऊपर। तो लेबनान ने डायरेक्टली तीन पोस्ट के ऊपर अटैक कर दिया है और ईरान खुलकर समर्थन कर रहा है। ये तो ग्लोबल इक्वेशंस हैं जो अभी इस वॉर में बन रहे हैं। लेकिन समझने वाली बात यह है कि आखिर अभी ये जो इसराइल और फिलिस्तीन के बीच का झगड़ा है, जिसमें गाजा स्ट्रिप के ऊपर से अटैक किया जा रहा है इसराइल के ऊपर और इसराइल भी काउंटर अटैक कर रहा है, इसका इतिहास क्या है, ये हिस्ट्री कितनी पुरानी है और एग्जैक्टली क्या है? तो मैं कहूंगा कि ये इतिहास बहुत ही ज़्यादा पुराना है, बहुत ज़्यादा पुराना, और उसे आपको बिल्कुल शुरुआत से समझना होगा, तभी आप ये पूरा मामला समझ पाएंगे। जैसे ये जो पूरी टाइमलाइन आपके सामने है जिसे आप देख पा रहे हो, जिसे इंडियन एक्सप्रेस ने तैयार किया हुआ है, ये टाइमलाइन भी तो सन 1800 से शुरू होती है, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप इतिहास में इससे भी और पीछे जाएं, तब आप इस पूरे मामले को और बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। अगर हम इतिहास में बिल्कुल पीछे जाते हैं तो मैं आपको बताता हूं कि यहूदी यानी कि ज्यूज जो रिलीजन फॉलो करते हैं उसे जुडाइज्म कहा जाता है। आप सामान्य तरीके से इसे यहूदी धर्म भी कह सकते हैं। जो जुडाइज्म है उसे दुनिया के कुछ बहुत ही पुराने रिलीजन्स में काउंट किया जाता है और ये मान्यता है कि ये रिलीजन अराउंड 1500 बीसीई में इवॉल्व हुआ होगा, यानी कि आज से लगभग 3500 साल पहले। और जब जुडाइज्म इवॉल्व हुआ तो हिस्टोरिकली जो ज्यूज यानी कि यहूदी थे वो इसी हिस्से में लगभग 1500 सालों तक फ्लरिश होते रहे और रहते रहे। यहीं पर मैंने आपको बताया कि जेरूसलम के बिल्कुल साउथ में बेथलेहम है और आज से 2023 साल पहले इसी बेथलेहम में ईसा मसीह का जन्म होता है। मैं आपको एक और खास बात बताता हूं, ईसा मसीह बाई बर्थ एक ज्यू थे यानी कि यहूदी थे, ऐसी मान्यता है, और उनकी टीचिंग से ज्यूस को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम थी और मान्यताओं के अनुसार ज्यूस ने ही उन्हें क्रॉस पर लटकाया, उन्हें क्रूसिफाई किया। और यहां पर एक पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा कि ज्यूस और क्रिश्चियंस इनके बीच में इतना विवाद क्यों रहता है। मैं आपको बता देता हूं कि ये जो इलाका है यानी कि जो पूरा एरिया है जेरूसलम का, ये ऐतिहासिक रूप से बहुत पवित्र माना जाता रहा है ज्यूस के लिए। और चूंकि बेथलेहम में यहीं पर बिल्कुल साउथ में जन्म हुआ जीसस क्राइस्ट का, तो ये जो जेरूसलम का पूरा एरिया है ये क्रिश्चियंस के लिए भी बहुत प्योर हो गया। और चूंकि जो जीसस क्राइस्ट हैं उन्हें क्रूसीफाई किया गया ज्यूस के द्वारा, तो ये हॉस्टिलिटी बढ़ने लगी। जब जो क्रिश्चियन रिलीजन है इसे रोमन एम्परर्स ने अपनी शह दे दी, तो जो ज्यूस थे वो टारगेट पर आ गए। और यहां पर मैं आपको एकदम स्पेसिफिक टाइमलाइन बताऊं तो 135 एडी में जो रोमन एम्परर थे उन्होंने एक आदेश जारी कर दिया। उस आदेश के अनुसार जितने भी ज्यूज इस पूरे एरिया में रह रहे हैं, अगर वो अपनी जान की सलामती चाहते हैं तो ये इजराइल फिलिस्तीन का ये पूरा एरिया उनसे कहा गया कि वो छोड़कर कहीं और चले जाएं। और उसके बाद एक बहुत लार्ज स्केल पर माइग्रेशन शुरू हुआ। अपनी जान बचाने के लिए ज्यूज इस पूरे हिस्से को छोड़कर दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में फैलते चले गए। अब यहां से एक पॉइंट आपको क्लियर हो गया कि जो ज्यूस थे वो हिस्टोरिकली इजराइल के इसी हिस्से में रहा करते थे और 135 एडी के बाद उन्होंने इस हिस्से को छोड़ा और वो पूरी दुनिया में फैल गए। इन बिटवीन सेवेंथ सेंचुरी में इस्लाम का उदय होता है और जो इस्लाम है यानी कि मुसलमानों का जो धर्म है उसका जो ओरिजिन होता है उसमें भी जेरूसलम एक बहुत ही होली लोकेशन बन गई। ऐसी मान्यता है कि पैगंबर मोहम्मद ने जो इस्लाम के फंडामेंटल्स हैं उन्हें जेरूसलम की इसी लोकेशन से लोगों के लिए पोर्ट्रे किया था या फिर प्रोक्लेम किया था। इसीलिए ये जो पूरी लोकेशन है जेरूसलम की, ये जुडाइज्म यानी कि ज्यूज के लिए, क्रिश्चियंस के लिए यानी कि ईसाइयों के लिए और मुस्लिम्स के लिए, तीनों ही लोगों के लिए प्योर हो गई। अब यहाँ पर ज्यूज को तो दुनिया के अलग अलग हिस्सों में बिखेर दिया गया एक आदेश के द्वारा, तो ये तो हो गए एलिमिनेट, लेकिन क्रिश्चियंस और मुस्लिम्स के बीच में जेरूसलम के इस एरिया को लेकर झगड़ा बढ़ता रहा। जब 1000 एडी के बाद, 1000 एडी के बाद स्पेसिफिक अगर मैं हूं तो 1095 एडी के बाद शुरू होता है वॉर ऑफ क्रूसेड, यानी कि एक धर्म युद्ध जहां पर ईसाई और मुस्लिम्स 200 सालों तक लगभग लड़ते रहे। इस वॉर ऑफ क्रूसेड में जो इनिशियल लड़ाई हुई ये जेरूसलम पे कब्जे के लिए ही हुई और यहां पर जो मुस्लिम्स थे उन्होंने जेरूसलम पे अपना कब्जा जमा भी लिया। उसके बाद एक रिलीजियस ट्रस्ट को जेरूसलम में एक जो मॉस्क बनाया गया उसकी जिम्मेदारी सौंप दी गई और तब से लेकर अब तक एक मुस्लिम ट्रस्ट ही जेरूसलम में बनाए गए अल अक्सा मॉस्क को देखता देखता है, उसे संभालता है और इसे जो ज्यूज हैं वो टेम्पल माउंट का नाम देते हैं। मतलब यही लोकेशन टेम्पल माउंट है ज्यूज के लिए और यही लोकेशन अल अक्सा मॉस्क है मुस्लिम्स के लिए। तो ये तो पूरी लोकेशन का विवाद रहा जो कि वॉर ऑफ क्रूसेड का भी पार्ट बना रहा। इन बिटवीन हम देखते हैं कि 1870 के बाद एक वेव चली ज्यूज के विदिन, जहां पे उन्होंने इस बात की डिमांड करनी शुरू की कि उन्हें अपना खुद का एक देश चाहिए। और अब यहां से इतिहास शुरू होता है जब एक मूवमेंट शुरू हुआ जियोनिज्म का। जो जियोनिज्म था वहां पर जो ज्यूज थे उन्होंने जो पैलेस्टीन का ये पूरा एरिया था जो उस समय ऑटोमन एम्पायर का पार्ट हुआ करता था उसे क्लेम करना शुरू किया और वो वहां पर अपने लिए एक इंडिपेंडेंट कंट्री की मांग करने लगे। हालांकि इस मांग का कुछ खास महत्व तो नहीं था क्योंकि उस समय ऑटोमन एम्पायर इस पूरे एरिया को ऑक्यूपाई करके रखे हुए था। लेकिन फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद पॉलिटिकल इक्वेशंस बदल जाते हैं। ऑटोमन एम्पायर ना केवल हार जाता है बल्कि खत्म भी हो जाता है और फिलिस्तीन नाम का ये पूरा एरिया जो कभी ऑटोमन्स के अंडर में हुआ करता था अब इसे ब्रिटेन को मैंडेट के तौर पे दे दिया गया। कुल मिला के अब ये एक ब्रिटेन की कॉलोनी की तरह हो गया और जैसे ही ये पूरा हिस्सा ब्रिटेन को मिला, वेस्टर्न कंट्रीज ने एक प्लान बनाया और प्लान ये था कि क्यों ना ज्यूज को वापस से इसी लोकेशन पे बसा दिया जाए जो हिस्टोरिकली कभी उन्हीं का हुआ करता था। तो ब्रिटिशर्स ने इसके लिए बाल्फोर डिक्लेरेशन को तैयार किया 1917 में और उसके बाद ज्यूज पीपल को यह कहा गया कि वो पूरी दुनिया से फिलिस्तीन के इस हिस्से में आकर बस सकते हैं। 1920 से लेकर 1947 के बीच में बहुत बड़ी संख्या में जो ज्यूज थे वो इजराइल के इस हिस्से में आकर बसने लगे। जब रशिया में ज्यूज को मारा जाने लगा तो एक वाइड स्केल पर माइग्रेशन हुआ जहां पर ज्यूज भागकर आने लगे फिलिस्तीन के इस हिस्से में। और जब जर्मनी में एक पूरा होलोकॉस्ट शुरू हुआ जहां पर ज्यूस को ब्रूटली मारा जाने लगा, एक नरसंहार शुरू किया गया हिटलर के द्वारा। उस समय भी बहुत बड़ी संख्या में जो ज्यूस थे वो भागकर अपनी पुरानी जमीन यानी कि इसराइल की इस धरती पर आने लगे। ये माइग्रेशन का दौर चलता रहा और बहुत बड़ी संख्या में इसराइल के इस लैंड पर जो यहूदी हैं वो आकर बस जाते हैं। लेकिन जिस तरीके से 1947 में ब्रिटेन ने इंडिया को छोड़ दिया, वैसे ही 1948 में उनका प्लान था कि वो फिलिस्तीन के इस हिस्से को छोड़ देंगे और उसके बाद इजराइल या फिर यहाँ पर बसे हुए यहूदियों का क्या होगा इसके बारे में कुछ भी क्लियर नहीं था। फाइनली ये पूरा मामला यूनाइटेड नेशंस ने संभाला और यूनाइटेड नेशंस ने 1947 में एक मसौदा तैयार किया, एक प्लान तैयार किया और उस प्लान को कहा गया यूएन पार्टीशन प्लान रेजोल्यूशन 181। इस रेजोल्यूशन के तहत चूंकि बहुत बड़ी संख्या में जो ज्यूस थे उस पूरे हिस्से पर आकर बस चुके थे, तो फिर पूरे फिलिस्तीन को दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया। एक हिस्सा ज्यूस को दे दिया गया, मतलब जो ज्यूस को मिला वो उस पूरे फिलिस्तीन का 55% हिस्सा था, और अरब स्टेट्स को यानी कि फिलिस्तीन के लिए मुस्लिम्स को 45% हिस्सा दिया गया। ये जो पूरा जेरूसलम का एरिया था ये बहुत ही ज़्यादा विवादित था, तो ये किसी को भी ना देने का फैसला किया गया और कहा गया कि ये इंटरनेशनल कंट्रोल में रहेगा। इस बात को लेकर इजरायल काफ़ी खुश था क्योंकि अब उन्हें एक इंडिपेंडेंट कंट्री मिल गई थी, लेकिन अरब कंट्रीज को ये बात बर्दाश्त नहीं थी। और जैसे ही इजरायल ने ये डिक्लेयर किया कि वो एक इंडिपेंडेंट स्टेट हैं, अरब कंट्रीज ने उनके ऊपर हमला कर दिया। 5 अरब कंट्रीज ने हर तरफ से अटैक किया इजरायल को, जिसमें जॉर्डन, सीरिया, लेबनान, इजिप्ट और कुवैत शामिल थे। ये अटैक बहुत बड़ा था। यहां पर इजरायल को बैकअप मिला ब्रिटेन का और यूएसए का। उम्मीद कम ही थी, लेकिन सरप्राइजिंगली इजरायल ने 1948 में हुए इस हमले को जीत लिया और इसे फर्स्ट अरब इजराइल वॉर कहा जाता है। इस तरीके से 1948-49 में हुए इस अरब इजराइल वॉर में इजराइल को जीत हासिल हो जाती है। इस जीत के बाद ना केवल जो इजराइल था उसका कॉन्फिडेंस बढ़ गया, बल्कि उसका एरिया भी एक्सपेंड हो गया। जैसे कि 1946 में ये सेटलमेंट्स कुछ ऐसे हुआ करते थे, यूएन ने जो पार्टीशन प्लान बनाया उसके तहत ये ग्रीन कलर का जो पूरा हिस्सा है ये इजराइल का था और येलो कलर का ये हिस्सा फिलिस्तीन का। लेकिन जब 1948-49 में अटैक किया गया तो इस अटैक में इजराइल ने फिलिस्तीन के और हिस्से को जीत लिया और जहां यूनाइटेड नेशंस ने उन्हें केवल फिलिस्तीन का 55% पार्ट दिया था, अब उनके पास फिलिस्तीन का 73% हिस्सा था और बहुत कम हिस्सा अब फिलिस्तीनियों के लिए बचा था, जिसमें गाजा स्ट्रिप का ये हिस्सा बचा था और वेस्ट बैंक का ये पार्ट बचा हुआ था। ये मामला यहाँ पर शांत नहीं हुआ और अरब कंट्रीज की जो हॉस्टिलिटी थी इजराइल को लेकर वो और भी ज़्यादा बढ़ गई। 1956 में स्वेज क्राइसिस शुरू हुआ, जहां पर इजिप्ट ने स्वेज कनाल के ऊपर अपना कब्जा जमाना चाहा और वहां पर यूके और फ्रांस ने मन बनाया कि वो अटैक करेंगे इजिप्ट के ऊपर। उन्होंने इजराइल को साथ में ले लिया।
ये हुआ सेकेंड अरब इजराइल वॉर। ऐसे चार अरब इजराइल वॉर हुए हैं, जिसमें पहला तो मैंने आपको बताया कि 1948-49 में हुआ और दूसरा जो अरब इजराइल वॉर है वो स्वेज कनाल क्राइसिस के लिए ही हुआ था। हालांकि ये जो पूरा क्राइसिस था इसमें यूके और फ्रांस की हार हुई, उन्हें काफी ह्यूमिलिएशन भी फेस करना पड़ा और इजिप्ट ने जो कनाल है उसके ऊपर कब्जा भी कर लिया। लेकिन ये वॉर इजराइल नहीं हारा, क्योंकि इजराइल ने तो लगभग पूरे सिनाई पेनिनसुला पर कब्जा कर ही लिया था और बहुत सारे देशों की मान मनोबल के बाद उसने सिनाई पेनिनसुला के उस हिस्से को छोड़ा। उसे ना केवल टेरिटोरियल गेन हुआ बल्कि उसका जो कॉन्फिडेंस था वो भी बढ़ गया। इजराइल के एक मिलिट्री कमांडर ने तो ये तक कह दिया कि अगर नब्बे हजार सोल्जर्स जो ब्रिटेन की ओर से लड़ने आए थे उन्हें सिर्फ एक इजरायली कमांडर दे दिया गया होता तो वो इजिप्ट को नेस्त नाबूद कर देते। इन बिटवीन अगर आप देखते हैं तो 1964 में एक ऑर्गेनाइजेशन एग्जिस्टेंस में आता है जिसका नाम था पीएलओ, यानी कि पैलेस्टीनियन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन। ये जो ऑर्गेनाइजेशन था ये पैलेस्टीनियंस के लिए एक आजाद देश की मांग कर रहा था। हालांकि इस ऑर्गेनाइजेशन को बहुत ज्यादा सपोर्ट नहीं था। इन बिटवीन 1967 में थर्ड अरब इजराइल वॉर शुरू हो जाता है और जो थर्ड अरब इजराइल वॉर था इसमें छह दिनों के भीतर इजराइल ने छह कंट्रीज को हराया। ये एक बहुत बड़ी विक्ट्री थी और सरप्राइजिंग था कि एक इजराइल जैसा छोटा सा देश छह दिनों के भीतर छह देशों को हरा देता है। इस वॉर में इजराइल को बहुत फायदा हुआ। उसने न केवल वेस्ट बैंक के ऊपर कब्जा कर लिया बल्कि गाजा स्ट्रिप, सिनाई पेनिनसुला और गोलान हाइट्स का पूरा एरिया भी उसने अपने कब्जे में ले लिया। इसे सिक्स डे वॉर कहा जाता है। तो छह देश छह दिन। इस विक्ट्री के बाद उसे जो एरिया मिला आप उसे इस मैप में स्पॉट कर सकते हैं। इजिप्ट का सिनाई पेनिनसुला था। ये जो पूरा हिस्सा था वो जितना हिस्सा इजराइल के पास था उससे भी बड़ा था। तो इजराइल जो यहां पर था उसने इजिप्ट का ये पूरा सिनाई पेनिनसुला अपने कब्जे में ले लिया और ये बहुत ही बड़ी विक्ट्री थी जो उस समय मिली हुई थी किसको, इजराइल को। तो हमने देखा कि 1967 में थर्ड अरब इजराइल वॉर भी जीत लिया जाता है इजराइल के द्वारा। 1973 में फोर्थ अरब इजराइल वॉर शुरू होता है, जहां पर इजिप्ट और सीरिया ने अटैक किया इजराइल को। इसे योम किप्पुर वॉर भी कहा जाता है। और एक बार फिर से फोर्थ अरब इजराइल वॉर में भी इजराइल जीत जाता है। तो अरब कंट्रीज की ओर से चार मैसिव अटैक्स किए गए चार अरब इजराइल वॉर्स में, एक 1948-49, दूसरा 1956, तीसरा 1967 और चौथा 1973। और चारों अरब इजराइल वॉर को इजराइल ने जीता। 1973 के इस अरब इजराइल वॉर के बाद कुछ खास नहीं बदला। तो 1967 का जो वॉर था उसके बाद इजराइल ने इस हिस्से पर भी अपना कब्जा जमा लिया और इस हिस्से पर कुल मिला के फिलिस्तीनियों के लिए तो अब कुछ बचा ही नहीं। और यहां पर उसके बाद ही जो इजरायली थे उन्होंने अपने सेटलमेंट्स बनाने शुरू कर दिए और वो यहां पर भी जाकर बसने लग गए। अब अगर हम इस टाइमलाइन में थोड़ा सा आगे बढ़ें तो हम देखते हैं कि जो 1964 में पीएलओ बना था उसे 1974 में यानी कि 10 साल बाद यूनाइटेड नेशंस ने अपनी ओर से मान्यता दे दी। 1978 में कैंप डेविड अकॉर्ड होता है जहां पर समझौता करवा दिया जाता है यूएसए के द्वारा इजराइल और इजिप्ट के बीच में।
इस तरीके से इजिप्ट वो पहला अरब देश बन गया जिसने इसराइल को एक कंट्री की मान्यता दे दी और उसके बदले में इजिप्ट को उसका सिनाई पेनिनसुला यानी कि ये वाला पूरा हिस्सा वापस कर दिया गया। ये एक बड़ी विक्ट्री थी। 1987 में फर्स्ट इंटिफेड स्टार्ट होता है। फर्स्ट इंटिफेड का मतलब होता है कि जो फिलिस्तीनी थे उन्होंने अटैक करना शुरू कर दिया। इसी दौरान एक ग्रुप इवॉल्व होता है, एक रेडिकल ग्रुप, एक मिलिटेंट ग्रुप, जिसे हमने नाम दिया हमास। अब आपको समझ में आ गया कि हमास का ओरिजिन क्या है। हमास 1987 में फर्स्ट इंटिफेड के दौरान या इंटिफेडा के दौरान ओरिजिन में आता है, जहां पर कॉन्फ्लिक्ट की शुरुआत होती है और ये काम करना शुरू करता है पीएलओ के अगेंस्ट में, क्योंकि पीएलओ शांतिपूर्ण तरीके से एक स्टेट फिलिस्तीनियों के लिए बनाना चाहता था, लेकिन हमास थोड़ा एग्रेसिव था। 1993 में एक ओस्लो अकॉर्ड साइन किया जाता है। इस ओस्लो अकॉर्ड के तहत टू स्टेट सॉल्यूशन को एक बार फिर से दोहराया गया और ओस्लो अकॉर्ड के तहत यहां पर इस बात को स्टैब्लिश किया गया कि जो गाजा स्ट्रिप का हिस्सा है, 1993 की मैं बात कर रहा हूं, गाजा स्ट्रिप का ये हिस्सा और वेस्ट बैंक का ये हिस्सा फिलिस्तीन को सौंप देगा इसराइल और बाकी ये जो पूरा हिस्सा है ये इसराइल के पास रहेगा। इसके बदले में जो फिलिस्तीन है वो इसराइल को एक देश की मान्यता देगा। ये ओस्लो अकॉर्ड हिस्टोरिकल था, लेकिन वेस्ट बैंक में अभी भी जो इजरायली सेटलमेंट थे वो बने हुए थे, तो उनको लेकर विवाद रहा, लेकिन फिर भी एक बंटवारा ओस्लो अकॉर्ड में हो गया। ओस्लो अकॉर्ड सक्सेसफुल होता तो शायद शांति बन पाती, लेकिन हमास ने इस अकॉर्ड का विरोध किया। सन 2000 में कैंप डेविड में यूएसए ने एक बार फिर से समझौता करवाने की कोशिश की, लेकिन वो समझौता असफल रहा और फिर से कॉन्फ्लिक्ट बढ़ने लगा। हमास ने जो बॉम्बर्स हैं उनको भेजना शुरू कर दिया और बिल्कुल आतंकवादी ऑर्गेनाइजेशन की तरह काम करना शुरू किया। 2005 में इसराइल ने गाजा के ऊपर जो अपना कंट्रोल था उसको रीस्टैब्लिश करने की कोशिश की, उसके बॉर्डर को, एयर स्पेस को कंट्रोल कर लिया। 2006 में हमास ने पैलेस्टीन के लेजिस्लेटिव इलेक्शंस में जीत हासिल कर ली और 2007 में हमास और फतेह, फतेह जो कि पीएलओ पार्टी का ही नाम है, उनके बीच में विवाद शुरू हो गया। इस विवाद का रिजल्ट ये निकला कि ये जो पूरा हिस्सा है गाजा स्ट्रिप का, हमास ने इसके ऊपर कब्जा कर लिया, जबकि जो वेस्ट बैंक का हिस्सा है वो पीएलओ के पास चला गया। तो 2007 में ये जो विवाद हुआ, 2007 में इस विवाद के तहत हमास को क्या मिल गया? गाजा स्ट्रिप, और जो पीएलओ है उसके पास वेस्ट बैंक आ गया। अब आपने इतिहास समझ लिया कि हमास 1987 में एग्जिस्टेंस में आया और 2007 के बाद से ही उसने गाजा स्ट्रिप के ऊपर कब्जा जमा रखा है। जहां एक ओर पीएलओ शांतिपूर्ण तरीके से मामले को निपटाना चाहता है, वहीं दूसरी ओर हमास बहुत ही एग्रेसिव है और इसराइल के ऊपर आतंकवादी तरीके से हमले करता रहता है। 2007 के इस डिवीजन के बाद कहानी में कुछ और एग्रेसिवनेस देखने को मिलती है। 2008-9 में इसराइल ने ऑपरेशन कास्ट लीड लॉन्च किया गाजा में हमास के अगेंस्ट में। 2012 में यूनाइटेड नेशंस ने पैलेस्टीन को एक नॉन मेंबर ऑब्जर्वर स्टेटस का दर्जा दे दिया। 2014 में 50 दिनों के लिए इसराइल और हमास के बीच में कॉन्फ्लिक्ट बढ़ा। अब ध्यान दीजिए कि अब जो हमले किए जा रहे हैं वो यहां पर हमास की तरफ से किए जा रहे हैं। 2017 में यूएसए ने जेरूसलम को इसराइल की राजधानी के तौर पे रिकॉग्नाइज कर लिया और अपनी एम्बेसी को भी वहां पर खोल दिया। तो जेरूसलम जो कि एक इंटरनेशनल सिटी हुआ करती थी, उसे कुल मिलाकर ईस्ट जेरूसलम के ऊपर भी कब्जा कर लिया है। किसने? इजराइल ने, और उसे खुद की कैपिटल भी डिक्लेयर कर दिया है। 2020 में अब्राहम अकॉर्ड साइन किया गया। ये भी बहुत ज़्यादा हिस्टोरिक रहा। अब्राहम अकॉर्ड के तहत यूएई और बहरीन ने डिप्लोमेटिक रिलेशन शुरू किए। किसके साथ? इसराइल के साथ। बाद में सूडान और मोरक्को ने भी ज्वाइन कर लिया। मतलब अरब कंट्रीज अब थोड़ी थोड़ी नॉर्मल हो रही हैं, मॉडरेट हो रही हैं। और अभी हाल ही में तो सऊदी अरेबिया ने भी जो इसराइल है उसके साथ अपने रिलेशंस को नॉर्मलाइज करने की कोशिश की है। 2021 में 11 दिनों का एक कॉन्फ्लिक्ट रहा इसराइल और हमास के बीच में अल अक्सा मॉस्क को लेकर, और फिर सीज फायर ब्रोकर किया गया। 2022 में स्ट्रिंग ऑफ अटैक्स किए गए इसराइल के ऊपर और पैलेस्टीन के ऊपर एक दूसरे के द्वारा। 2023 में जो इजरायली फोर्सेस हैं वो एक बार फिर से एक लड़ाई में हैं, एक युद्ध की स्थिति में हैं हमास के साथ। तो ये जो पूरा हिस्टोरिकल इक्वेशन है वो आपने यहाँ पर इस मैप के थ्रू समझा और यहाँ पर यह भी समझ लिया कि फिलिस्तीन के नाम पर अब कुछ सेटलमेंट ही बचे हैं वेस्ट बैंक में यहाँ पर और यहाँ पर गाजा स्ट्रिप। और जो अटैक्स होते हैं, जो झगड़े होते हैं, लड़ाइयाँ होती हैं, वो एक्चुअली में हमास की तरफ से होती हैं और यहाँ पर वेस्ट बैंक का जो हिस्सा है वो इन जनरल शांत रखने की कोशिश खुद को करता है। तो ये पूरा आर्टिकल I think कि आपने हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के साथ समझ लिया है। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो मानस नेशनल पार्क के बारे में है। मानस नेशनल पार्क में जो ढोल्स की प्रजाति है और टाइगर्स की प्रजाति है उनके बीच में अक्सर झड़प देखने को मिलती है। इसका एक महत्वपूर्ण कारण बताया जा रहा है कि दोनों का प्रे बेस काफी कॉमन है, मतलब एक ही एरिया में वो भी शिकार ढूंढते हैं और वो भी ढूंढते हैं। इसी रेफरेंस में मानस नेशनल पार्क न्यूज में आया है। मानस नेशनल पार्क आसाम की दो, दो जिले हैं, that is Bongaigaon और बारपेटा, वहां पे फैला हुआ है। और जो रॉयल मानस नेशनल पार्क है भूटान का, उसके साथ ये एडजॉइन होता है, जुड़ जाता है। जो मानस नदी है वो इस नेशनल पार्क को दो हिस्सों में डिवाइड करती है। 1950 में इसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का दर्जा दिया गया, 1989 में बायोस्फीयर रिजर्व और 1990 में इसे नेशनल पार्क का दर्जा मिला। 2003 में इसे प्रोजेक्ट एलिफेंट के एम्बिट में भी कवर कर लिया गया। सिग्निफिकेंट इसलिए है क्योंकि यहाँ पर कई सारी रेयर और इंडेंजर्ड स्पीसीज हमें मिलती हैं, जैसे कि Assam roofed turtle, hispid hare, golden langur और पिग्मी हॉग। ये फेमस है अपने वाइल्ड वाटर बफेलो की प्रजाति के लिए। ढोल और एशियाटिक वाइल्ड डॉग के बारे में बात करते हैं जो अभी कॉन्फ्लिक्ट में आता रहता है टाइगर्स के साथ। ये एक वाइल्ड कार्निवोर एनिमल है। ढोल काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ये एपेक्स प्रीडेटर हैं। जिस तरीके से शेर या टाइगर्स होते हैं वो भी लिस्ट में बिल्कुल उसी लेवल पे आते हैं इकोसिस्टम में। हिस्टोरिकली जो ढोल्स हैं वो southern Russia, central Asia, South Asia और साउथ ईस्ट एशिया में पाए जाते रहे हैं। इंडिया में ये वेस्टर्न और ईस्टर्न घाट में मिल जाएंगे, सेंट्रल इंडियन लैंडस्केप में मिलेंगे और नॉर्थ ईस्ट में मिलेंगे। आईयूसीएन स्टेटस इनका इंडेंजर्ड है। साइट्स के अपेंडिक्स 2 में है जो इस तरीके के जीवों के ट्रेड को रोकता है, convention on international trade in endangered species. ये जो पूरा साइट्स है ये जो जानवर है उनका व्यापार ना हो उसे रोकने की कोशिश करता है शेड्यूल्स में जानवरों या पौधों को डालकर। जो wild life protection act of 1972 है उसके शेड्यूल 2 में है, मतलब इसे अच्छी खासी प्रोटेक्शन एनवायरमेंटली दी गई है।
हमारा जो अगला आर्टिकल है वो आर ट्वेंटी वन या मैट्रिक्स एम मलेरिया वैक्सीन के बारे में है। ये दूसरी मलेरिया वैक्सीन है जिसे यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड ने डेवलप किया है और अभी इसे डेवलप किया जा रहा है जो Pune based Serum Institute of India है उसके द्वारा। इसका ट्रायल अभी फेज थ्री में है और इसे दो अक्टूबर से डब्ल्यू एच ओ ने चार कंट्रीज के लिए अप्रूव कर दिया है, दो हज़ार माली, बुर्किना फासो, कीनिया और तंजानिया। ये जो मैट्रिक्स एम मलेरिया वैक्सीन है ये दूसरी वैक्सीन है। इसके पहले एक और वैक्सीन है जो काम कर रही है, हालांकि वो उतनी इफेक्टिव नहीं है जितनी कि ये दूसरी वाली नई वाली वैक्सीन। ये वैक्सीन प्लाज्मोडियम स्पोरोजोइट को टारगेट करता है जो हमारी बॉडी में जाने के बाद मलेरिया फैला देता है। डब्ल्यू एच ओ ने दो हज़ार इक्कीस में बताया कि दो सौ सैंतालीस मिलियन मलेरिया केसेस पूरी दुनिया में आते हैं और उनसे लगभग छह लाख उन्नीस हजार लोगों की जान जाती है। ये जो मैट्रिक्स एम नई वैक्सीन है ये पुरानी वैक्सीन that is R T S या ए एस ओ वन उसके कंपैरिजन में ज़्यादा इफेक्टिव है। जो पहली वाली वैक्सीन थी उसे दो हज़ार इक्कीस में इंप्लीमेंट किया गया और अब ये दूसरी वैक्सीन भी लागू करने की कोशिश की जा रही है, इसे भी यूज़ किया जाएगा। मलेरिया के बारे में बात करते हैं, ये जानलेवा बीमारी है, प्लाज्मोडियम पैरासाइट से होता है। इसे फीमेल एनोफिलीज जो मॉस्किटोज हैं वो फैलाते हैं। ये ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में बहुत ज़्यादा फैलता है, sub Saharan Africa, South East Asia, South America को बहुत ज़्यादा टारगेट करता है। प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम, देखिए कई तरीके का ये मलेरिया होता है। जो प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम से होता है उससे बहुत ज़्यादा मौतें होती हैं, हालांकि ज़्यादा फैलने वाला प्लाज्मोडियम वाइवेक्स है, ये ज़्यादा होता है, मतलब इसका जो स्प्रेड है वो ज़्यादा है। सिम्टम्स में अगर किसी को मलेरिया हो जाता है तो जो रेड ब्लड सेल्स हैं वो इन्फेक्ट हो जाती हैं, जिससे फीवर आता है, सर्दी लगने लग जाती है, सिर दर्द होगा, मसल्स में दर्द होगा और फटीग भी फील होगी। सीवियर केसेस में मलेरिया से ऑर्गन फेल हो सकता है, व्यक्ति कोमा में जा सकता है और उसकी जान भी जा सकती है। तो मलेरिया एक खतरनाक बीमारी है और इसका एक नया वैक्सीन का आ जाना एक अच्छी न्यूज़ है। हमारा अगला आर्टिकल प्रोजेक्ट भीष्मा के बारे में है। प्रोजेक्ट भीष्म, इसमें मिनी क्यूब्स डेवलप किए गए हैं जिन्हें एयरलिफ्ट करके एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है और ये किसी भी ऐसे एरिया में डिप्लॉय किए जा सकते हैं जहां पर ये डिजास्टर हॉस्पिटल की तरह काम करेंगे और ये दुनिया का पहला पोर्टेबल डिजास्टर हॉस्पिटल होगा जहां पे हम सभी इक्विपमेंट को समय से पहुंचा सकते हैं और एक ऐसा हॉस्पिटल बना सकते हैं जो कि बिल्कुल इमरजेंसी के लिए सूटेबल होगा। जैसे कि ये जो हॉस्पिटल्स डेवलप किए जाएंगे इसमें mini ICU, ventilator, blood testing equipment, x-ray machine, even cooking stations तक होंगे। जो शेल्टर फैसिलिटी होगी, पावर जनरेटर होंगे, वो इस तरीके के, अ, जो एस्टैब्लिशमेंट हैं उन्हें सेल्फ सस्टेन्ड बना देंगे। तो जो डिजास्टर्स आते रहते हैं, फ्लड्स आ रहे हैं, अर्थक्वेक्स आ रहे हैं, उसमें प्रोजेक्ट भीष्म ये बहुत ही कारगर साबित होगा। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो एक कंट्रोवर्शियल पेस्टिसाइड के बारे में है, दैट इज मोनोक्रोटोफॉस। उसे अभी हाल ही में चार और इंसेक्टिसाइड्स के साथ बैन कर दिया गया, डिकोफॉल, डिनोकैप, मैथेमॉइल और मोनोक्रोटोफॉस। मोनोक्रोटोफॉस काफी विवादित है, दुनिया के कई सारे देशों में तो इसे आज इस्तेमाल किया भी नहीं जाता और डब्ल्यू एच ओ ने तो इसे क्लास वन बी कैटेगरी में डाला है, मतलब ये बहुत ही खतरनाक है इंसानों के लिए भी, बहुत ज़्यादा टॉक्सिक है। और नॉन फूड प्रोडक्ट्स में तो 2005 के बाद इंडिया ने भी इसे बैन कर रखा है और अब इसे इन जनरल कॉटन वगैरह में ही इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन ये फार्मर्स को बहुत नुकसान पहुंचाता है क्योंकि ये ह्यूमन बॉडी में अलग-अलग तरीके से एंटर कर जाता है, जैसे वो इसे इनहेल कर लें, स्किन में अगर ये लग जाए तो भी ये शरीर में चला जाता है और उन्हें बीमार कर देता है और कई बार तो जानलेवा भी साबित हो जा-, हो जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा रिस्क होने की वजह से अभी हाल ही में इसे बैन किया गया। तो चलिए अगर सिंपली पूछ लिया जाए डाइकोफॉल, डीनोकैप या मैथेमॉइल या मोनोक्रोटोफॉस है क्या, इस तरीके के क्वेश्चन यूपीएससी पूछती है तो आपको पता हो कि एग्जैक्टली ये क्या है। आपको आज के क्वेश्चन, ये जो पूरा टॉपिक है इसके ऊपर कुछ एमसीक्यूज पे लेके चलेंगे, लेकिन आप लोग अक्सर कहते हैं कि मैं पिछले दिन पूछे गए एमसीक्यूज के आंसर बता दूं, तो चलिए पहले उन आंसर्स को बताता हूं। मैंने क्वेश्चन पूछा था आपसे आरबीआई के बारे में कि अगर स्टैच्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो को 50 बेसिस पॉइंट कम कर दें तो क्या होगा। कम कर दोगे तो बैंक के पास ज़्यादा पैसा होगा और वो ज़्यादा लोन दे पाएंगे, ज़्यादा लोन दे पाएंगे तो ज़्यादा फायदा होगा, तो वो थोड़ा बहुत ब्याज कम कर सकते हैं, यानी कि लेंडिंग रेट्स कम हो सकते हैं। सही आंसर सी है यहाँ पर। और दूसरा क्वेश्चन जो हमने पूछा था कि जो एक ट्रायो, ट्रायो स्पेसक्राफ्ट भेजा जा रहा है वो एक्चुअली में कौन सा है, तो वो इवॉल्व लीसा है। इसका इस्तेमाल करके हम डिटेक्ट करने की कोशिश करेंगे ग्रेविटेशनल वेव्स को। 2020 में ये प्रश्न पूछा गया था। अब चलिए दो क्वेश्चन जो मैं आपसे पूछ रहा हूं उसका जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। यहां पर कुछ रीजंस हैं जो न्यूज में हैं और आपको बताना है कुछ रीजंस जिनकी वजह से ये यहां पर हैं और आपको बताना है कौन सा पेयर सही तरीके से मैच्ड है। North Kivu and Ituri, Armenia और अजरबैजान के बीच में जो वॉर हो रहा है उसकी वजह से न्यूज में है। नागोर्नो काराबाख जो इंसर्जेंसी हो रही है मोजाम्बिक में उसकी वजह से। खैरसोन और जापोरिजिया ये जो इसराइल और लेबनान के बीच में डिस्प्यूट है उसकी वजह से। तो आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सा पेयर जो आपके सामने है वो सही है और कौन सा पेयर गलत है। इस नेचर के क्वेश्चन यूपीएससी पूछती रहती है। यहाँ पे 2020 में पूछा गया एक क्वेश्चन है कि न्यूमोकोकल कॉन्जुगेट वैक्सीन जो इंडिया में यूज की जा रही हैं उनकी क्या इंपॉर्टेंस है। ये वैक्सीन बहुत इफेक्टिव हैं न्यूमोनिया और मेनिंजाइटिस और सेप्सिस के अगेंस्ट में। दूसरा कि जो डिपेंडेंसी है एंटीबायोटिक्स के ऊपर जो बहुत इफेक्टिव नहीं होते ड्रग रेजिस्टेंट बैक्टीरिया के ऊपर, वो कम हो जाएगी। और तीसरा ये है कि इन वैक्सीन्स का कोई साइड इफेक्ट नहीं है और कोई एलर्जिक रिएक्शन नहीं है। आप बताइए कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है और कौन सा इनकरेक्ट है। तो यहाँ पर इन दोनों सवालों के जवाब मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। एट द सेम टाइम आप ये भी बताइएगा कि आपको ये सेशंस कैसे लगते हैं और क्या ये आपके लिए बेनिफिशियल हैं। उम्मीद करता हूं ये सेशन आपके लिए बेनिफिशियल होगा और इसीलिए मिलेंगे आपसे नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।